हेलो एवरीवन, आज के लेसन में हम बात करने वाले हैं होम चोर सेंटेंसेस की। अभी होम चोर्स होते क्या हैं? ये वो सारे काम हैं जो आप घर में करते हो। बर्तन धोना, वैक्यूम करना, शीशा साफ करना, टीवी ऑन करना, खाना बनाना, सफाई, झाड़ू, सारा चीज़ जो भी आप करते हो घर के अंदर उसको हम बोलते हैं होम चोर्स। चोर, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो चोर हिंदी वाले की तरह है। सो होम चोर सेंटेंस को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे यहाँ पे आपको होम चोर सेंटेंस मिलेंगे और ये हेल्पफुल इसलिए है क्योंकि आप कुछ ना कुछ तो ज़रूर करते होगे हर दिन, और यही बात अगर आपको किसी को बताना पड़े या फिर इंस्ट्रक्शन देना पड़े तो आप कैसे करोगे? आप ऐसे करोगे। तो चलो हम शुरू करते हैं। उससे पहले आपको बता दो मेरे Blog के बारे में जो है लव इंग्लिश डॉट कॉम, आप यहाँ पे भी जाके बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं इंग्लिश में। सो, सबसे पहला है हमारा I need to vacuum the carpets today. मुझे आज चटाई को वैक्यूम करना है। जो वैक्यूम मशीन आती है उसको हम बोलते हैं vacuum. So I need to vacuum the carpet today. Can you please wash the dishes after dinner? क्या आप कृपया रात के खाने के बाद बर्तन धो सकते हैं? Wash the dishes after dinner. It's time to take out the trash. अब कचरा, अब समय आ गया कि कचरा निकाला जाए। ट्रैश का मतलब होता है कचरा। Let's make the bed before leaving. चलो जाने से पहले बिस्तर बिछा लेते हैं। तो यहाँ पे हो गया make the bed. Could you sweep the floor please? क्या आप फर्श पे झाड़ू लगा सकते हैं? स्वीप द फ्लोर, झाड़ू लगाना। Don't forget to water the plants. पौधों को पानी देना ना भूलें। Don't forget to water the plants. I clean the windows this weekend. इस वीकेंड में खिड़कियां साफ करूंगा। वीकेंड बोले तो शनिवार और इतवार, Saturday and Sunday. Have you folded the laundry yet? क्या आपने अभी तक कपड़े तय कर लिए हैं? यहाँ पे तय होना चाहिए, यहाँ पे तोड़ लिख दिया मैंने। So have you folded the laundry yet? क्या आपने कपड़े तय कर लिए हैं? We should mop the kitchen floor. हमें रसोई के फर्श को पोंछना चाहिए। तो पोंछने को हम बोलते हैं mop. Please dust the shelves in the living room. कृपया लिविंग रूम में डस्टिंग कर दो। तो यहाँ पे जिसका ट्रांसलेशन थोड़ा गलत है, थोड़ा नहीं पूरा गलत है। डस्ट का मतलब होता है कपड़ा मार के धूल को हटाना। तो कृपया जो लिविंग रूम में बैठक है उसमें जो शेल्फ है उस पर डस्ट कर दो, आप कपड़ा मार दो।
I'll iron, I'll iron my clothes for work tomorrow. इसको हम पढ़ते हैं आयरन, आर है silent. I'll iron my clothes for work tomorrow. मैं कल काम के लिए अपने कपड़े पे इस्त्री करूँगा, आयनिंग करूँगा। Could you feed the pets before you leave? क्या आप जाने से पहले पालतू जानवरों को खिला सकते हैं, खाना खिला सकते हैं? सो फीड द पेट्स आ जाएगा। Let's organise the pantry this afternoon. आज दोपहर पेंट्री को ऑर्गेनाइज करते हैं। पेंट्री बोले तो जहाँ पे आप अपना राशन का सामान रखते हैं उसको बोलते हैं pantry. I have to change the bed sheets. मुझे चादरें बदलनी है। Change the bed sheets. Don't leave your clothes on the floor. अपने कपड़े फर्श पर ना छोड़ें। The bathroom needs to be scrub scrubbed. Bathroom को स्क्रब किया जाना चाहिए। जो हम टाइलों के जो बाथरूम के जो टाइल होती है उसको हम ब्रश से साफ करते हैं, उसको बोलते हैं scrub. Let's tidy up the living room before guests arrive. मेहमान के आने से पहले बस जो लिविंग रूम है ना उसको साफ सुथरा करते हैं। सो टाइडी अप का मतलब होता है साफ सुथरा करना। Could you please take out the recycling? क्या आप टेक आउट का मतलब निकालना, तो क्या आप रिसाइकलिंग से चीज़ों को निकाल सकते हैं? रिसाइकलिंग का मतलब है जो चीज़ आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं। Could you please take out the recycling? क्या आप रिसाइकलिंग से निकाल सकते हैं? I'll change the light bulbs in the hallway. मैं हॉलवे में बल्ब बदलूंगा। Let's sweep the porch before it gets dark. अंधेरा होने से पहले छत को झाड़ू लगाएं। तो ये पोर्च है, पोर्च का मतलब छत नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ पे होना चाहिए आपका जो घर का जो सामने का एरिया है उसे बोलते हैं पोर्च। जिसको आंगन बोलते हैं उसको बोलते हैं पोर्च। जो गेट होता है, जो मान लेते हैं ये आपका गेट है, तो गेट के जो आगे का जो हिस्सा है एरिया, उसको बोलते हैं पोर्च। भाई अंधेरा होने से पहले क्या करें, पोर्च पे झाड़ू लगाएं। Could you set the table for dinner? क्या आप रात के खाने के लिए मेज सेट कर सकते हैं? We need to clean out the refrigerator. हमें फ्रिज को साफ करने की ज़रूरत है। Don't forget to defrost the freezer. Freezer को डिफ्रॉस्ट करना ना भूलें।
Could you pick up the groceries on your way home? क्या आप घर आते समय ग्रॉसरी ले आएंगे? ग्रॉसरी का मतलब होता है किराना का सामान, खाने पीने का सामान, उसे बोलते हैं ग्रॉसरी। जैसे बिस्कुट, नमकीन, आटा, चावल, इन्हें बोलते हैं grocery. Let's clean the garage this weekend. इस वीकेंड चलो गैराज को साफ करें। गैराज क्या होता है? जहाँ पे आप अपनी गाड़ी को पार्क करते हो। I'll trim the bushes in the garden. मैं बगीचे में झाड़ियों को काट लूँगा। I'll trim. Don't leave dirty dishes in the sink. जो सिंक है उसमें गंदे बर्तन ना छोड़े। यहाँ पे मैंने नाली लिख दिया है। सिंक होता है जिसके अंदर आप बर्तन धोते हो, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि भाई जो गंदे बर्तन हैं उसको सिंक में ना छोड़े। Let's sort the laundry by colour. भाई रंग के आधार पे चलो कपड़ों को ना अलग अलग करें। I'll clean the microwave after I finish cooking. खाना बनाने के बाद मैं माइक्रोवेव को साफ कर लूँगा। Could you please water the garden plants? क्या आप बगीचे के पौधे को पानी दे सकते हैं? Let's change the air filters in the HVAC system. अभी H H V A C system क्या होता है? ये एक एग्जॉस्ट फैन की तरह काम करता है जो कि हवा को बाहर निकालता है। हवा निकासी तंत्र में एयर फिल्टर बदल दे या बदल लेते हैं। Don't forget to clean behind the furniture. भाई फर्नीचर के पीछे सफाई करना ना भूलें। Could you dust off the ceiling fan? क्या आप छत के पंखे पर धूल हटा सकते हैं? Dust off. Let's polish the silverware for the dinner party. भाई डिनर पार्टी के लिए सिल्वरवेयर को पॉलिश करें। सिल्वरवेयर क्या होता है? कोई बर्तन है जिसका जो कलर सिल्वर टाइप का है, चलो पॉलिश करते हैं उसको। I'll clean out the junk drawer in the kitchen. मैं रसोई में जंक ड्रॉर को साफ करूंगा। Could you please wipe down the kitchen counters? क्या आप कृपया रसोई की काउंटर को पोंछ सकते हैं? सो वाइप का मतलब होता है पोंछना। Let's clean the cobwebs from the corner. कोनों से मकड़ी को साफ करें। I'll wash the car this weekend. मैं इस वीकेंड गाड़ी धो दूंगा। Don't leave wet towels on the bathroom floor. मैं बाथरूम के फर्श पे गिला तोड़ी तौलिया ना छोड़ें। Let's dust the lamp shades in the living room. बस जो लिविंग रूम है उसमें जो लैम्प शेड्स है ना उसको उससे धूल हटाते, डस्ट करते।
तो ये थे हमारे Home Chores के सेंटेंसेस। तो इसमें आपको बहुत सारे सेंटेंसेस यहाँ पे हमने डिस्कस किए, जितना भी आप सारा काम करते हैं तो ऐसे आप चीज़ों को बोल सकते हैं, दूसरे को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। और ये सेंटेंस बहुत ही आसान है यूज़ करने में, अगर आप इसको यूज़ करोगे, हिंदी के साथ यूज़ करो आप। और ऐसे कोई टॉपिक जो आप चाहते हैं कि मैं कवर करूँ अपने नेक्स्ट लेसन में, मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में। और मैं मिलता।